हेलो दोस्तों, आप सभी का welcome है gurukul hub यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आप लोगों के लिए लेकर आया हूं RRC group D exam से संबंधित। जी हाँ, RRC group D exam की जो फी है उसको रिफंड को लेकर काफ़ी सारे सवाल स्टूडेंट के माइंड में चल रहे हैं कि आपका रिफंड जो है वो कब तक मिलेगा, ठीक है, चार सौ रुपये किस किस को मिलेंगे। तो चार सौ रुपये जो आपने पाँच सौ रुपये फीस जमा की थी उसमें आपको कितना रुपया रिफंड मिलेगा। कुछ बच्चों को डाउट है कि चार सौ मिलेगा, कुछ कह रहे हैं कि ढाई सौ मिलेगा, तो कितना रिफंड मिलेगा या पूरा पाँच सौ रुपये मिलेगा, तो वो आज की इस वीडियो में बिल्कुल क्लियर बताऊंगा आपको। फेल वालों को वापस मिलेगा या नहीं मिलेगा। मान लीजिए कोई बच्चा अगर एग्जाम में, रिटर्न एग्जाम में फेल हो जाता है, क्या उसे पैसा रिटर्न मिलेगा कि नहीं मिलेगा, वापस मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ये सवाल है। पैसे बैंक में कैसे आएंगे, आपको क्या करना होगा इसके लिए, तो सारी बातें आज की इस वीडियो में डिटेल में आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। एक एक पॉइंट को बिल्कुल ध्यान से समझकर चलिए। तो चलिए पहले हम सवाल ले लेते हैं कि यहां पर किसको कितना मिलेगा, ठीक है। सबसे पहला सवाल यही ले लेते हैं कि यहाँ पर किसको कितने रुपए मिलने वाले हैं, ठीक है। तो कुछ बच्चों को चार सौ रुपये का डाउट है, कुछ को लगता है कि पूरे पाँच सौ रुपये उनको मिल जाएंगे और कुछ कह रहे हैं ढाई सौ। देखिए, जब आपने फॉर्म फिल किया था, ऑनलाइन फॉर्म फिल करने की प्रक्रिया आई थी, तो पाँच सौ रुपये लिए गए थे जनरल, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी से, ठीक है। इसके अलावा जितनी भी कैटेगरी थी उनसे ढाई सौ रुपये चार्ज यहाँ पर लिया गया था। तो अब जो ये जो पैसा आपका वापस आएगा वो पूरा पाँच सौ रुपये आपको नहीं मिलने वाला है। तो जो जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैटेगरी वाले बच्चे हैं उनको पाँच सौ रुपये के एवज में चार सौ रुपये यहाँ पर रिटर्न मिलेंगे, वापस मिलेंगे, ठीक है। सौ रुपये जो बैंक चार्जेस हैं या वो जो एग्जामिनेशन चार्जेस हैं वो यहाँ पर कट कर लिया जा रहा है, ठीक है। इसके अलावा जिन बच्चों से ढाई सौ रुपये लिए गए थे, ढाई सौ रुपये किन स्टूडेंट से लिए गए थे, ढाई सौ रुपये लिए गए थे कैटेगरी में, S C S T female है, पी डब्ल्यू डी कैटेगरी है, एक्स सर्विसमैन है, तो उनसे ढाई सौ रुपये लिए गए थे। तो यहाँ पर भी आपको दो सौ पैंतीस या दो सौ चालीस रुपये के आसपास आपसे आपको यहाँ पर रिटर्न कर दिया जाएगा। दस पंद्रह रुपये वो भी बैंक चार्ज यहाँ पर कट कर लिया जाएगा। तो इतना अमाउंट आपको मिलने वाला है, चार सौ और दो सौ पैंतीस, दो सौ चालीस, ठीक है। अब ये पैसा आपको मिलेगा कब, सवाल यही बनता है कि ये जो पैसा आपको रिटर्न में मिलने वाला है ये कब तक आपके पास पहुंचेगा। तो देखिए, आरआरसी का जो एग्जाम है ग्रुप डी का, वो तो कंप्लीट हो गया है, ठीक है। तभी आपके माइंड में ये हुआ है क्योंकि नोटिफिकेशन में क्लियर था कि जब एग्जाम हो जाएगा तो उसके बाद ये पैसा आपको रिटर्न वापस कर दिया जाएगा, ठीक है।
तो अब एग्जाम हो गया है, तो एग्जाम होने के बाद ये कब मिलेगा? तो ये मिलेगा स्टूडेंट जो अभी तक की जो सिनेरियो रही है, जितने भी एग्जाम हुए हैं कि एग्जाम के रिजल्ट के बाद, तो रिजल्ट के 10 से 15 दिन के अंदर इसको वापस करने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। तो जिस दिन रिजल्ट आ जाएगा, रिजल्ट के 10 से 15 दिन के अंदर आपको ये रिटर्न होना शुरू हो जाएगा। तो उसके लिए भी आपको आ, कोई ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ये सबको मिल जाएगा। अब एक सवाल ये बनता है कि जो बच्चे मान लीजिए जो पास हैं, ठीक है, उनको ये मिलेगा, क्या फेल वालों को ये मिलेगा? ठीक है, अब जो पास है वो प्रेजेंट है और एक है जो कि अपसेंट रहा है एग्जाम में, ठीक है, जो एब्सेंट रहा, जिसने एग्जाम नहीं दिया, तो आरआरबी ने अपने नोटिफिकेशन में पहले ही क्लियर कर दिया था कि जो एब्सेंट स्टूडेंट रहेंगे उसको ये रिटर्न नहीं मिलेगा। जिन्होंने एग्जाम दिया ही नहीं, एग्जाम में अपीयर ही नहीं हुए हैं, उनको ये पैसा वापस में नहीं मिलने वाला है। जो बच्चे एग्जाम देने पहुंचे हैं, प्रेजेंट रहे हैं, पास हुए हैं, उनको भी ये अमाउंट मिलेगा, और जो अगर बाई चांस फेल हो जाते हैं तो उनको भी ये अमाउंट रिटर्न में वापस मिलेगा। ठीक है, तो आपका डाउट क्लियर हो गया। यानी कि जो बच्चा एग्जाम देने जाएगा, चाहे वो पास होता है चाहे वो फेल होता है, उसको पैसा वापस मिल जाएगा। जो बच्चा एग्जाम देने गया ही नहीं है उसको ये पैसा वापस में नहीं मिलने वाला है। तो ये क्वेश्चन का भी डाउट आपका पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा, है ना। अब सवाल ये आता है कि जी ये आपके बैंक अकाउंट में आएगा कैसे? क्योंकि जब आपने ऑनलाइन फॉर्म फिल किया था तो वहां पर आपने अकाउंट, बहुत से ऐसे बच्चे थे जिनका खुद का अकाउंट नहीं था, तो अगर आपने किसी साइबर कैफे से भी फॉर्म फिल कराया था तो शायद उसका आपने बैंक डिटेल डाल दी हो, ऐसा काफी सारे स्टूडेंट के साथ हुआ है। और उसके बाद बैंक काफी मर्ज भी हुए हैं, ठीक है, जब फॉर्म फिल किए गए थे 2019 और अब चल रहा है 2022, तीन साल से ज्यादा उस समय हो गया है, तो बैंक काफी मर्ज हो गए हैं, ठीक है। तो बैंक मर्ज होने से बैंक अकाउंट नंबर चेंज हो चुका है, है ना, आईएफएससी कोड चेंज हो चुका है, ब्रांच चेंज हो चुकी है। तो इस कंडीशन में होगा क्या कि जब ये प्रोसेस स्टार्ट होगा, FEE REFUND का प्रोसेस स्टार्ट होगा, तो आरआरबी सभी स्टूडेंट के पास एक मॉडिफिकेशन लिंक शेयर करेगी, ठीक है। मॉडिफिकेशन लिंक सभी के पास आएगा, ऐसा कोई बच्चा नहीं होगा जिसके पास मॉडिफिकेशन लिंक नहीं आएगा। केवल किसके पास नहीं आएगा? जो एग्जाम में अपीयर ही नहीं हुआ है। तो जिस बच्चे ने एग्जाम दिया है उसके पास उसके मोबाइल नंबर पर मॉडिफिकेशन लिंक आएगा। उस मॉडिफिकेशन लिंक से आप अपनी बैंक डिटेल वहां पर उनके साथ शेयर करेंगे। तो जो भी आपका बैंक अकाउंट है वो आप उनके साथ शेयर कर देंगे, उसमें जो भी डिटेल वो मांगते हैं, अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड या और बहुत सारी चीज़ें ईटीसी, तो वो सभी आप उनके साथ शेयर कर देंगे। तो उसके बाद आपके उस अकाउंट में वो सारा पैसा जो आपको मिलने वाला है वो रिफंड हो जाएगा। तो हो गया आपका ये डाउट भी क्लियर, क्लियर गाइस। तो ये है पूरा प्रोसेस कि कैसे आपके अकाउंट में वो पैसा आएगा, कब आएगा, कब आना शुरू होगा, ठीक है। तो फेल वालों को भी मिलेगा, पास वालों को भी मिलेगा। तो ये पूरी जानकारी थी जो आज की इस वीडियो के जरिए मैंने आप लोगों तक शेयर की है। तो I hope कि आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। अभी भी अगर आपके माइंड में कोई भी डाउट है तो आप उसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका भी आंसर ज़रूर से दूंगा। और अगर उचित लगेगा, कुछ सवाल ऐसे हैं जो पूरी वीडियो के जरिए आप तक पहुंचाए जाए तो वीडियो के जरिए भी आपके साथ शेयर कर दिया जाएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो पसंद आ गई हो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए दोस्तों के साथ। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पर सारी इंफॉर्मेटिव वीडियोस, एग्जाम से संबंधित डिटेल्स और मोटिवेशनल वीडियोस और स्ट्रेटजी से संबंधित वीडियोस हम लगातार शेयर करते रहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, thank you.